Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ऐसी नाश्ता की रेसिपी फ्रेंड्स, जिसको हम घर में रखे बेसिक सामानों से बहुत ही झटपट बना तैयार कर सकते हैं। ये बनने के बाद ना फ्रेंड्स बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, तो लास्ट तक ज़रूर से देखिए। अगर अचानक से घर में मेहमान आ जाए तो इस तरह से बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी नाश्ता इजीली बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलो देर ना करते हुए इस क्रिस्पी नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लीजिए, उसमें एक कटोरी इस तरह से पानी डाल दीजिए। कप या कटोरी किसी से भी मेजरमेंट करके ना इस नाश्ते को बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो पानी डालने के बाद ना आधी छोटी चम्मच इसमें कूटी हुई लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच इसमें सफ़ेद वाली तिल इस तरह से मैंने डाल दिए हैं। और खूब सारी धनिया पत्ती इस तरह से डाल देना है। धनिया पत्ती से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स। अगर आपके पास धनिया पत्ती है ना तो ज़रूर से डालिए। और आधी छोटी चम्मच नमक या नमक अपनी टेस्ट के अनुसार डालें फ्रेंड्स। और फिर इस नाश्ते को और टेस्टी बनाने के लिए ना दो मीडियम साइज़ के kacche aalu को मैंने छील के अच्छे से धो लिए हैं, इस तरह से कद्दूकस कर लिए हैं और इस तरह से हमको इसमें डाल देना है। आलू से ना हमारे नाश्ते में अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड्स, तो आलू स्किप ना कीजिएगा। तो आलू डालने के बाद ना अच्छे से एक बार हमको मिक्स कर लेना है इस तरह से और एक से दो मिनट हमको इस तरह से पका लेना। पानी में इस तरह से अच्छे से उबाल आने के बाद ना इस नाश्ते को टेस्टी बनाने के लिए ना इसमें मैंने एक आधी कटोरी इस तरह से चावल के आटे डाले हैं। चावल के आटे ना हो तो आप सूजी से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो चावल के आटे डालने के बाद ना अच्छे से हमको मिक्स कर लेना है। दो से तीन मिनट में बहुत ही अच्छे से डो फॉर्म में आ जाता है। इस तरह से चलाती जाइए और लो टू मीडियम गैस में नहीं इसको अच्छे से हमको डो फॉर्म में आते तक पका लेना है फ्रेंड्स। और दो से तीन मिनट में ना बहुत ही अच्छे से इस तरह से ड्राई हो जाता है। तो इस तरह से चलाते रहिए और पैन में हल्का सा भी चिपके ना फ्रेंड्स, तो इस तरह से हमको चलाते रहना है ताकि पैन में चिपके ना। तो इस तरह से हमको अच्छे से मिक्स करते हुए ना अच्छे से डो फॉर्म में इसको पका लेना है। और ये बनने के बाद ना फ्रेंड्स नाश्ता बहुत ही यम्मी लगती है फ्रेंड्स। तो इस तरह से हमको अच्छे से इसको डो फॉर्म में कर लेना है। थोड़ा से मुझे चिपचिपे लगे ना तो ये ठंडा होने के बाद ना अच्छे से ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा फ्रेंड्स। तो एक प्लेट या थाली में ना इस तरह से तेल लगा लीजिए ताकि हमारे डो चिपके ना। और इस तरह से हल्का सा ठंडा होने के लिए ना इसको इस तरह से बड़ा सा प्लेट में डाल देना है। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ड्राई हो गया है। और फिर इस तरह से चम्मच की सहायता से हल्का सा फैला देना है ताकि ये ना बहुत ही झटपट ये ठंडा हो जाए। और फिर हल्का सा ठंडा होने के बाद ना हाथों में तेल लगा लीजिए और इस तरह से छोटा सा लोई लीजिए और इस तरह से हम इसको शेप देंगे। तो आप अपने मनपसंद अनुसार इसको शेप दे सकते। मैं इस नाश्ते को इस तरह से बना के तैयार करूँगी फ्रेंड्स। आप अपने पसंद से इसको आप चाहो तो टिक्की की तरह भी बना सकते हैं या स्क्वायर शेप में या राउंड शेप में भी इसको लड्डू की तरह बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। हल्के से इस तरह से प्रेस करने से ना इस तरह से डिज़ाइन बन जाता है। आप देख भी सकते हैं ना ज़्यादा मैंने मोटा किया ना ज़्यादा पतला। तो बारी बारी करके ना इस तरह से हमको सभी नाश्ते को बना के तैयार कर लेना। एक और मैं करके दिखाती हूँ। तो इस तरह से छोटा सा आटे का लोई लीजिए, हाथों में इस तरह से राउंड शेप करने के बाद ना सिलेंडर का शेप दे देना है और हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस करके ना इस तरह से मैंने शेप दे दिए हैं।
आप चाहो तो दूसरे से में भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरह से बारी बारी करके ना मैं सभी नाश्ते को इस तरह से बना के तैयार कर लिया है। फिर इस तरह से बनने के बाद ना इसको हम लोग फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए ना तीन से चार बड़े चम्मच मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिए थे। और इस तरह से छोटा सा आटा डाल के ना आप चेक कर सकते हैं। और हाई टू मीडियम गैस में ना इसको हम लोग फ्राई करके तैयार करेंगे। लो फ्लेम गैस में ना ये तेल एब्जॉर्ब कर लेगा फ्रेंड्स। तो हाई फ्लेम गैस में ना इसको हमको फ्राई करना है। तो इस तरह से तेल गर्म होने के बाद ना बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को हमको डाल देना है और नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना इसको पलट देना है। अलटते पलटते हमको दोनों तरफ़ को अच्छे से क्रिस्प होने तक पका लेना। इस तरह से हम चावल के आटे से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड, जो खाने में बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी बन के तैयार हो जाती है। और इस नाश्ते को बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता फ्रेंड्स, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। और इस नाश्ते को फ्राई करने में ज़्यादा तेल भी एब्जॉर्ब नहीं होता है, बहुत ही कम तेल में फ्राई हो जाता है फ्रेंड्स, आप देख भी सकते हैं, बिल्कुल भी तेल हमारी ख़त्म नहीं हुई है। तो इस तरह से हमको अच्छे से दोनों तरफ़ को लड़ते पलटते क्रिस्प होने तक पका लेना। आप देख भी सकते हैं कितने अच्छे से हमारे नाश्ते में कलर आया है। तो इस तरह से कलर चेंज होने के बाद ना हमको इस तरह से निकाल लेना है, ज़्यादा हमको डार्क नहीं करना है फ्रेंड्स। तो इस तरह से बारी बारी करके ना सभी नाश्ते को हमको निकाल लेना है और बचे वाले नाश्ते को भी ना सेम इसी प्रोसेस से हमको फ्राई करके तैयार कर लेना। आप देख भी सकते हैं बहुत ही कम तेल में बहुत ही टेस्टी हम नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। और बचे वाले नाश्ते को भी ना इस तरह से बारी बारी करके डाल देना है और हाई टू मीडियम गैस में इसको भी फ्राई करके तैयार कर लेना है। इस तरह से हमारा बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता बन के तैयार है फ्रेंड्स। अचानक से अगर घर में मेहमान आ जाना तो इस तरह से आप बहुत ही झटपट इस नाश्ते को बना के दे सकते हैं, सभी को ज़रूर से पसंद आएगी। तो इस तरह से मैंने सभी नाश्ते को फ्राई करके तैयार कर लिए हैं और प्लेट में निकालिए और गर्मा चटनी या सॉस के साथ इसको खा सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। तो इस तरह से मैंने सभी को फ्राई करके निकाल लिए हैं और तैयार है हमारा बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी नाश्ता फ्रेंड्स, जो खाने में बहुत ही यम्मी है। तो इस नाश्ते को आप ज़रूर से बना के देखना और ये नाश्ते की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। ये नाश्ते की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली नई रेसिपी देख सकते हैं फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी होगी तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरह स्वादिष्ट और नए रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.